नमस्कार मित्रों, चैनल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। क्या कहता है आदेश के क्रम में आज हम समझने वाले हैं pratikar avkash के संबंध में क्या आदेश है, कौन लोग pratikar avkash लेने के लिए अधिकृत हैं। सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि आखिर pratikar avkash लेने के लिए कौन लोग अधिकृत होंगे। दरअसल pratikar avkash उस दशा में हमें प्रदान किया जाता है जब हमसे किसी सार्वजनिक अवकाश वाले दिन कोई विभागीय कार्य कराया जाता है, तो उस दशा में उस सार्वजनिक अवकाश के बदले आपको किसी एक दिन का अवकाश देना pratikar avkash की श्रेणी में आता है। अब हम विभाग द्वारा जारी किए गए 26 जुलाई 1973 के pratikar avkash से संबंधित आदेश को पॉइंट वाइज समझ लेते हैं। यहाँ पर निर्देशित किया गया है कि यदि किसी सरकारी कर्मचारियों को किसी सार्वजनिक अवकाश के दिन बुलाया जाता है तो उसको उस छुट्टी के एवज में pratikar avkash देय होगा।
इस आदेश के आगे की पॉइंट में कहा गया है कि यदि कोई सरकारी कर्मचारी किसी छुट्टी के दिन लंच के समय तक कार्य करता है तो ऐसी दशा में दो दिन किए गए कार्य को गिनते हुए एक pratikar avkash स्वीकृत किया जाए। पॉइंट नंबर तीन कहता है, यदि कोई कर्मचारी स्वेच्छा से अपने बकाया कार्य के निस्तारण के लिए किसी अवकाश के दिन कार्य करता है तो उसको pratikar avkash देय नहीं होगा। पॉइंट नंबर चार कहता है कि कर्मचारियों को सार्वजनिक अवकाश के दिन किए गए कार्य से एक महीने के अंदर pratikar avkash दे दिया जाए। साथ ही इसमें यह व्यवस्था अधिकारी महोदय को स्थित इस आधार पर की गई है कि एक से अधिक कर्मचारियों को pratikar avkash देय की दशा में किसी कार्य पर रुकावट न आए, ऐसी दशा में अपने विवेक के आधार पर अवकाश स्वीकृत कर सकते हैं।
पॉइंट नंबर पाँच ये कहता है कि pratikar avkash स्वीकृत करने के लिए वही अधिकारी महोदय अधिकृत होंगे जो अधिकारी महोदय सामान्य तौर पर आपका आकस्मिक अवकाश स्वीकृत करते हैं। साथियों, उम्मीद करता हूं कि अब आपको pratikar avkash से संबंधित सारी जानकारी क्लियर हो गई होगी। अपने विभाग से संबंधित समस्त आदेशों अन्य जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।